नमस्ते दोस्तों, welcome to our channel. आज हमने लाए हैं आप लोगों के लिए वेज recipe. इसको कुछ लोग बोलते हैं वेज, कुछ लोग बोलते हैं नॉन वेज। हमारा recipe को कुछ लोग बोलते हैं वेज, कुछ लोग बोलते हैं नॉन वेज। आप क्या सोचते हैं आपके ऊपर डिपेंड करता है। आइए दोस्तों बनाते हैं और इसका मज़ा लेते हैं। आज हम बनाएंगे Without Onion Garlic से अंडे का करी। आइए दोस्तों बनाते हैं। आप इस चैनल पर नए हैं तो सबसे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए नए नए recipe के लिए और घंटी ज़रूर दबाइए।
एक कढ़ाई लेते हैं, कढ़ाई में टू टेबलस्पून ऑयल लिए हैं। अब इसमें हम बॉईल किया हुआ एग लिए हैं। अब ये एग को यहाँ पर फ्राई करेंगे। फ्राई करने के लिए हमें वन फोर्थ हल्दी पाउडर, वन फोर्थ नमक। अब ये सबको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। अब इसी में हमें फ्राई करना है। दस मिनट तक हमें अंडे को फ्राई करना है। देखिए थोड़ा थोड़ा बन गया है। देखिए थोड़ा फ्राई हो गया है।
आप लोग अंडा फ्राई करते वक्त आप थोड़ा लाल मिर्ची पाउडर भी ले सकते हैं। हमने यहाँ पर बस नमक और हल्दी पाउडर से ही अंडा को फ्राई किए हैं।
थोड़ा थोड़ा फ्राई हो गए हैं। अब इसको थोड़ी देर तक और फ्राई करेंगे। देखिए रेड रेड हो गया है अंडा। अब इसको निकाल लेते हैं।
अंडा हमारा फ्राई हो गया अच्छे से। अब उसी कढ़ाई में हम मसाला को डाल रहे हैं। हमें मसाला वेस्ट नहीं करना है। मसाला का पानी डालकर इसको डाल देते हैं। अब इसमें वन फोर्थ हल्दी पाउडर, वन फोर्थ नमक, आप चाहे तो लाल मिर्ची पाउडर ले सकते हैं या हरी मिर्ची भी ले सकते हैं। अब इस सबको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। अब इसको पाँच मिनट तक कवर कर लेते हैं। देखिए दोस्तों पानी सूख गया है, मसाला भी सूख गया थोड़ा थोड़ा। अब इसको फ्राई करेंगे। हमने यहाँ पर अंडे को फ्राई किया हुआ अंडे को डाल रहे हैं। दोनों को मिक्स करके हमें फ्राई करना है। आप लोग देखे होंगे मसाला को सुखाने के बाद पानी, उसके बाद सब चीज़ डालते हैं, जैसे कि वेजिटेबल, अंडा अंडा, चिकन सबको डालते हैं। लेकिन हमने यहाँ पर पानी हुआ पानी मसाला में अंडा को डालकर फ्राई कर रहे हैं। देखिए इसका तेल निकल आया है, मतलब अच्छे से फ्राई हो गया मसाला के साथ अंडे।
फिर से मिक्स करके फ्राई करेंगे मसाला के साथ अंडे। तो फ्राई हो गया है, देखिए मसाला का पानी भी सूख गया है अच्छे से। मुझे बुखार है इसलिए आवाज़ अच्छी तरह से नहीं आ रहा है, आप लोगों को थोड़ा माफ़ कर दीजिए। आप लोगों की ज़रूरत के मुताबिक आप पानी दे सकते हैं। हमने यहाँ पर एक कप पानी लिए हैं। अब ये सबको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। अब ये अंडा को दो मिनट तक कवर कर लेते हैं ताकि पानी का उबाल आ जाए। देखिए उबाल आ गए हैं। अब यहाँ पर हमने बैंगन लिए हैं, बैंगन को डालेंगे। आप चाहे तो आलू ले सकते हैं, लेकिन हम यहाँ पर डायबिटीज़ लोगों के लिए बना रहे हैं, इसलिए हम यहाँ पर बैंगन को डाले हैं। आप चाहे तो थोड़ा ज़रूरत के मुताबिक आप थोड़ा पानी ले और ले सकते हैं। हमने यहाँ पर थोड़ा पानी लिए, आप स्वाद मुताबिक थोड़ा सा नमक लिए हैं। अब ये सबको मिक्स करके कवर कर लेते हैं। देखिए अब यहाँ पर टमाटर को डाल रहे हैं। एक टमाटर पहले लिए थे, ग्राइंड किए थे, अब यहाँ पर दूसरा टमाटर को कट करके डाले हैं और इसको कवर कर लेते हैं। देखिए दोस्तों कितना अच्छे से उबल रहा है, अच्छे से हो गए। अब यहाँ पर हरी धनिया पत्ते को डालेंगे। पत्ते के साथ साथ हरी धनिया का स्टेम को हम यहाँ पर डाले हैं ताकि अच्छा खुशबू आए। देखिए दोस्तों हमारा बन गया। अब गैस ऑफ कर लेते हैं। Without Onion Garlic अंडे करी रेडी है। आइए दोस्तों सर्व करते हैं। आइए दोस्तों खाते हैं, बहुत टेस्टी है दोस्तों, आप लोगों को पता भी नहीं चलेगा Without Onion Garlic से भी इतना टेस्टी अंडे करी बन सकता है। ऐसे नए नए रेसिपी के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक शेयर करना मत भूलिए। Thank you दोस्तों फॉर वॉचिंग।
हमारे वीडियो को एक लाइक और शेयर कीजिए। Thank you दोस्तों फॉर वॉचिंग। Thank you दोस्तों फॉर वॉचिंग।